हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy A15 Android mobile phone में अगर आपके व्हाट्सएप की incoming call अगर स्क्रीन के ऊपर शो नहीं होती है तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके व्हाट्सएप की incoming call screen के ऊपर शो नहीं होते ना तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए सबसे पहले व्हाट्सएप को आपको उंगली से दबा के रखना है। आपका एक छोटा पेज ओपन होता है, इसमें आपको कोने में सर्कल के अंदर जो आई बटन बना हुआ नजर आ रहा है इसे आपको टैप करना है, तो आपका ये पेज आएगा। इसमें आपको नीचे स्टोरेज का ये ऑप्शन आपको टैप करना है, ठीक है। इसके अंदर आपको नीचे क्लियर कैच का ये ऑप्शन आपको टैप करना है, तो आपका ये कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए अगला काम करना है क्या है, आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले फोन का इंटरनेट आप चालू कर लीजिए। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको सबसे ऊपर ये सर्च आइकन पर टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर आपको लिखना है। आपको नीचे सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। आपको इस वाले पेज पे डाउनलोड एंड इंस्टॉल का ये ऑप्शन टैप करना है। आपको इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है। अब देखिए अगला काम करना क्या है, आपको जो है अपने मोबाइल फोन को एक बार रीस्टार्ट करना है। इसके लिए फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपका ये पेज आता है, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका फोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो गया, ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है हमारे फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है, ठीक है। अगला काम ये करना है कि मोबाइल फोन का ना प्ले स्टोर ओपन करना है। प्ले स्टोर में सबसे ऊपर सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे सर्च बार में व्हाट्सएप लिख के सर्च करना है, ठीक है। तो व्हाट्सएप के सामने अगर ये अपडेट का बटन दिखाई देता है तो इसे अपडेट पे टैप करके व्हाट्सएप को अपडेट कर लेना है, ठीक है। अब देखिए अगला काम करना है क्या है, मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी अगर काम नहीं करते हैं तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च आइकन पर टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड में फैक्ट्री डेटा और रीसेट का ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको सेटिंग पेज में लाएगा। तो फैक्ट्री डेटा और रीसेट पे दोबारा टैप करेंगे तो अगले पेज में आपको सबसे नीचे रीसेट का ये ऑप्शन आपको टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके व्हाट्सएप की जो incoming call screen के ऊपर शो नहीं होती है ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करना है, इससे आपके व्हाट्सएप की जो incoming call screen के ऊपर शो नहीं होती है ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।